Hello and Welcome Friends मैं हूँ अमन आपका दोस्ट और होस्ट और इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ किया आप Domestic Violence के केस को किस तरीके से Fight कर सकते हो Friends मैं आप लोग को ये बताना चाहूँगा कि ये जो वीडियो मैंने बनाए है ये लड़के के Prospective से बनाए है किसी भी लड़की को इंसल्ट करना मेरा मकसद नहीं है हर किसी के लिए मेरी हमदर्दी और मैं यह चाहूंगा कि अगर आपका तूटा वा रिष्टा है तो वो बन जाए आगे बढ़ने से पहले यह बताना चाहूंगा तो आप हमें इमेल कर सकते हमारा इमेल एडरस है आसानरास्ता-legal-ad-gmail.com नीचे हमारा इमेल एडरस लिखा हुआ है आप हमें चाहें तो कॉन्टाक्ट कर सकते हो आगे बढ़ते वे अगर आपके ओपर डोमस्टिक वाइलेंस का केस फाइल हो है कि आपको अभी क्या-क्या होने वाला है आपके साथ सबसे पहले जो यह होगा कि आपकी वाइफ ने आपके खिलाफ एक कंप्लेंड सब्मिट किये कोट में इस कंप्लेंड के ऊपर नॉर्मली कोट में ऐसे होता है कि आपके उपर उनों ने जो आपकी वाइफ है उसने आपका नाम, आपकी मम्मी का नाम, आपकी बहन का नाम, पिता जी का नाम और कुछ रिष्टेदारों का नाम लिखा होगा उसमें जैसे वो complaint फाइल करती है वैसे ही उस complaint के उपर समन इशू हो जाता है यह जो समन है, उसका मतलब क्या होता है, समन एक notice होता है कि आपको court में आके इसका जवाब देना है तो अगर वो जो समन आएगा आपको वो normally post से आएगा, क्योंकि वो protection officer के पास में आपकी wife को देना पड़ेगा फिरो protection officer आपको speed post से भेजेगी या हो सकता है, protection officer आपके घर पे भी आए और वो आपको दे अगर आपने वो नहीं लिया तो protection officer लिख देगी कि आपने जानबूच के नहीं लिया तो बहतर है कि आप वो ले लें लेकिन एक और चीज़ दियान रखे कि समन के साथ में उसकी शिकायत का जो copy है, जो उसने शिकायत सब्मिट किये, वो शिकायत की copy भी होनी चाहिए और उसके साथ में उसमें कुछ सबूद भी दिया होगा, वो सबूद भी साथ में होने चाहिए, इन सबूदों को exhibits कहा जाता है, जी हाँ exhibits, तो main complaint, affidavit और exhibits, ये तीनों का एक बंच होगा जो समन के साथ दिया जाएगा अगर आपको ये मिल जाता है, तो आपका जो next step है, वो ये है, कि आप वहाँ पर court में हाजिर हो, जरूरी नहीं है कि आप advocate को immediately रखें, लेकिन court में हाजिर होना आपको जरूरी है, हाजिर होने के बाद जो जो इल्जामात लगाए गए है, आपकी wife ने जो इल्जाम लगाई नहीं आ रहे है, उसका reply बनाने नहीं आ रहे है, तो कोई चिंता की बात नहीं है, आपको, आपको जो है, वो copy जो है, आपको मिली है, वो आप हमको email करके, या scan करके, या photo से, photo से click करके भेज सकते हम आपको उसका reply बना के देंगे, हमारा email address नीचे दिया हुआ है, आसान रा एक interim application, यह interim application जो है, वो किस चीज के लिए होता है, कि जब तक यह domestic violence का case चल रहा है, तब तक आपकी wife को maintenance मिले, मतलब एक रकम, और वो बड़ा चड़ा के लिखेगी, कि उसे 50,000 चाहिए, 25,000 चाहिए, 2,000, चाहिए, वगरा वगरा, चिंता करने की जरुद नहीं है, आप जो reply देंगे, उस reply के साथ, उस interim application के उपर भी आपको reply देना है, उसके बाद में, अब वो submit होने के बाद, arguments होंगे, arguments में decide होगा, कि आपको कितना maintenance देना है या नहीं, again आपको चिंता करने की जरुद नहीं है, अगर जादा maintenance हो गया, तो अगर approve हो गया, आपकी wife के favor में, त सकते हों, तो friends, आप, मुझे उमीद है कि आपको यह basic information पता चलिए होगी, domestic violence case के बारे में, अगर आप अच्छा वकील ढून रहे हो, या आपको advice लेना है, या आप चाते हो कि आप reply बनाओ, या legal opinion लेना है, तो आप हमारे email पे हमें बेच सकते हो, आसान्रास्ताlegal.gmail.com, जी हाँ, नीचे लिखा हुआ email address, आप उस पे हमें email कर सकते हो, और हम आपकी मदद करेंगे, चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए, ताकि आपको free में बहुत सारी information मिले, और bell icon पे भी click कीजिए, thanks for watching.